हेलो दोस्तों, तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 10 फरवरी 2022 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। 10 फरवरी की इसलिए क्योंकि 10 फरवरी की current affairs की वीडियो हमारी पेंडिंग थी, तो आप कंप्लीट वीडियो ध्यान से देखें क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आरबीआई द्वारा फिनेंशियल लिटरेसी वीक, वित्तीय साक्षरता सप्ताह, इसकी शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो फिनेंशियल लिटरेसी वीक इसकी शुरुआत की गई थी 2016 में। चर्चा में क्यों है? क्योंकि Reserve Bank of India RBI द्वारा 14 से लेकर 18 फरवरी तक फिनेंशियल लिटरेसी वीक मनाया जाएगा 2022 में। तो 14 से 18 फरवरी फिनेंशियल लिटरेसी वीक, पर्पस क्या है? फिनेंशियल एजुकेशन को प्रमोट करना हमेशा की तरह। देखिए आरबीआई ने 2016 में फिनेंशियल लिटरेसी वीक की शुरुआत की थी। एक पर्टिकुलर थीम होता है, इस बार थीम क्या है? गो डिजिटल गो सिक्योर। तो 2022 में फिनेंशियल लिटरेसी वीक का थीम क्या है? गो डिजिटल गो सिक्योर। ये जो थीम है गो डिजिटल गो सिक्योर, ये national strategy for financial education के साथ साथ अलाइन करता है। National strategy for financial education 2020 से 25 के लिए आरबीआई द्वारा लॉन्च की गई थी। आरबीआई की बात करें तो हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश पर आरबीआई एक्ट 1934 के द्वारा 1 अप्रैल 1935 को कोलकाता में आरबीआई की स्थापना हुई थी। 1935 को कोलकाता में स्थापना हुई, 1937 में इसका हेडक्वार्टर मुंबई ट्रांसफ़र कर दिया गया, जहां पर अभी भी लोकेटेड है। आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर थे ऑसबॉर्न स्मिथ, फर्स्ट भारतीय गवर्नर थे सी डी देशमुख, वर्तमान में ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर है शक्तिकांत दास। और दो और फैक्ट याद रखिएगा, देखिए आरबीआई का नेशनलाइजेशन 1949 में हुआ था और शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक या पेमेंट बैंक जो भी होती हैं वो आरबीआई एक्ट की सेकेंड शेड्यूल में लिस्टेड होती हैं। ये आरबीआई का लोगो है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी सारी डिटेल हमें मिल चुकी है आरबीआई के विषय में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, समृद्धि इनिशिएटिव नीति आयोग ने किसके साथ मिलकर लॉन्च किया है? तो समृद्धि इनिशिएटिव एक हेल्थ केयर इनिशिएटिव है, नीति आयोग ने यूएस एड के साथ मिलकर लॉन्च किया है। ये देख लीजिए, नीति आयोग और यूएस एड द्वारा समृद्धि इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है। समृद्धि मतलब sustainable access to markets and resources for innovative delivery of health care. तो Samriddhi initiative health care sector से रिलेटेड है, नीति आयोग और यूएस एड ने लॉन्च किया है। समृद्धि इनिशिएटिव का पर्पस क्या है? पर्पस ये है टीयर 2 टीयर 3 सिटीज़ में या फिर रूरल ट्राइबल एरियाज में रहने वाली जो वल्नरेबल पॉपुलेशन है उसको affordable and quality health care provide करना। तो इसीलिए समृद्धि इनिशिएटिव लॉन्च किया है यूएस एड और नीति आयोग ने। इसमें जो प्राइवेट प्लेयर्स होंगे उनसे 100 मिलियन डॉलर से भी अधिक फंड जो है इकट्ठा किया जाएगा। समृद्धि इनिशिएटिव किसने लॉन्च किया है? नीति आयोग, यूएस एड। यूएस एड की बात कर लेते हैं तो यूएस एड की स्थापना हुई थी 1961 में। कब? 1961 में। वॉशिंगटन डीसी में यूएस एड का हेडक्वार्टर है। तो याद रखिएगा समृद्धि इनिशिएटिव किसने लॉन्च किया है? नीति आयोग और यूएस एड ने। बस इतना याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा सी ई आई आई सी के साथ एम ओ यू साइन किया गया है क्लीन एनर्जी प्रोग्राम को सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए? देखिए केरल गवर्नमेंट, इन्होंने सी ई आई आई सी के साथ एम ओ यू साइन किया है। सी ई आई आई सी किसकी लैब है? सोशल अल्फा की। तो एग्जाम में अगर आपसे क्वेश्चन बनेगा तो ये बनेगा कि किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा एम ओ यू साइन किया गया है सोशल अल्फा की एनर्जी लैब के साथ। तो आप इतना देखिए, केरल गवर्नमेंट ने सोशल अल्फा एनर्जी लैब के साथ क्या किया है? एम ओ यू साइन किया है, ताकि केरल में क्लीन एनर्जी टेक्नोलॉजी प्रोग्राम को सपोर्ट प्रोवाइड किया सके। तो क्लीन एनर्जी टेक्नोलॉजी प्रोग्राम, इनको सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए केरल गवर्नमेंट ने सोशल अल्फा की लैब के साथ पार्टनरशिप की है, सी ई आई आई सी यानी clean energy international incubation centre, social alpha की लैब है, इतना याद रखिएगा। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, केरल के विषय में जान लीजिए आप। तो ये है आपका मैप में केरल। चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनराई विजयन। कौन है? पिनराई विजयन। गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। देखिए वेम्बनाड लेक वो केरल में है, बाकी साइलेंट वैली नेशनल पार्क आप सभी को पता है, लेकिन मथकेतन सोला नेशनल पार्क याद रखिएगा क्योंकि वो तमिलनाडु में एक न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी ऑब्जर्वेटरी बन रही है इंडिया की पहली। केरल में है मथिकेतन सोला नेशनल पार्क जो कि तमिलनाडु की न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी के बहुत पास है, इसलिए हमेशा चर्चा में रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना किस वर्ष लॉन्च की गई थी? यह आपको पता ही है। आपको पता नहीं ये एक्सटेंड कब तक के लिए कर दी गई है। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना को मार्च 2026 तक के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। यहाँ देख लीजिए, प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना मार्च 2026 तक के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है और इसके लिए छियालीस सौ करोड़, फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड करोड़ जो है लोकेट किए गए हैं। Ministry of food processing industry की स्कीम है, पर्पस क्या है? फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में ओवरऑल ग्रोथ के लिए प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना लॉन्च की गई है। 2016 में संपदा स्कीम लॉन्च की गई, scheme for agro marine processing and development of agro processing cluster, ये है संपदा स्कीम। 2016 में 6000 करोड़ के साथ लॉन्च की गई थी। संपदा स्कीम को 2017 में प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना कर दिया गया। अब इसको 2026 तक के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। छियालीस सौ करोड़ रुपए एलोकेट किए गए हैं प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के लिए। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना आप यहाँ भी पढ़ सकते हैं। बयालीस मेगा फूड पार्क बनने हैं, दो सौ अड़तीस टू थर्टी एट के आसपास इंटीग्रेटेड कोल्ड चेन बननी है। तो बयालीस मेगा फूड पार्क बनने हैं, इसका मतलब प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना फूड पार्क पर फोकस कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेडी मेडीबडी इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये है अमिताभ बच्चन, आप यहीं देख लीजिए सीधे। मेडीबडी, इन्होंने अमिताभ बच्चन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो याद देखिए आप, इंडिया का हेल्थ केयर प्लेटफॉर्म है मेडीबडी, उन्होंने अमिताभ बच्चन को अपना क्या बनाया है? ब्रांड एम्बेसडर। बस इतना ही याद रखना। मेडीबडी जो कि इंडिया का largest digital health care platform है, उन्होंने अमिताभ बच्चन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। बाकी कुछ रटने की जरूरत नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया द्वारा यूनिटरी डिजिटल आइडेंटिटी फ्रेमवर्क के साथ किसके साथ एग्रीमेंट साइन किया गया है? तो unitary digital identity framework India ने साइन किया है श्रीलंका के साथ। देखिए इंडिया हेल्प करेगा श्रीलंका की कि वो अपने वर्जन का आधार कार्ड लॉन्च करे, इसके लिए unitary digital identity framework launch किया गया है। Unitary digital identity framework India ने श्रीलंका के साथ साइन किया है ताकि श्रीलंका जो है अपने आधार कार्ड का मॉडल जो है बना सके। तो बस इतना ही इंपॉर्टेंट है। बाकी इंडिया के असिस्टेंट जो है 1.4 बिलियन डॉलर दी जाएगी श्रीलंका को ताकि ये अपने मॉडल का आधार कार्ड बना सके। ये इलेक्ट्रॉनिक आधार कार्ड होगा। पहली बार श्रीलंका जो है ट्राई कर रहा है डिजिटल आइडेंटिटी देने की, तो unitary digital identity framework India ने श्रीलंका के साथ साइन किया है। इससे पहले भी श्रीलंका ने electronic national identity card launch किए थे, कब? 2015 से 19 के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो सोवरेन गोल्ड बॉन्ड्स होते हैं उनका मैच्योरिटी पीरियड कितना होता है? तो 8 वर्ष का मैच्योरिटी पीरियड होता है, 5 वर्ष का क्या होता है? कट ऑफ डेट, यानी उस समय भी आप कुछ कर सकते हैं। Sovereign gold bond scheme RBI द्वारा रिडेम्पशन प्राइस जारी कर दिया गया है क्योंकि इसको लॉन्च हुए लगभग कितना 8 साल हो चुका है। तो 8 साल पहले जिन्होंने मैच्योरिटी पीरियड करवाया होगा वो अब रिडीम कर सकते हैं सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम को। आरबीआई ने सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम के साथ रिडेम्पशन प्राइस अड़तालीस सौ तेरह रुपये पर यूनिट रखा है पर ग्राम। 85% प्रीमियम जिन बॉन्ड्स का पे हो चुका है, जनवरी 2016 में उन्होंने ओपन किया था छब्बीस सौ रुपये से, तो वो रिडेम्पशन करवा सकते हैं अड़तालीस सौ तेरह रुपये पे। यानी जनवरी 2016 में आपने पे किया होगा तब छब्बीस सौ में सोना था, अब पचासी परसेंट आप प्रीमियम पे कर चुके हैं तो आप अड़तालीस सौ तेरह रुपये के हिसाब से रिडेम्पशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सोवरेन गोल्ड बॉन्ड्स ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ होती हैं जो कि ग्राम ऑफ गोल्ड में डिनोमिनेटेड होती हैं। नवंबर 2015 में सोवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम की गई लॉन्च ताकि फिजिकल गोल्ड को रिड्यूस किया सके, इसकी डिमांड को रिड्यूस किया सके। तो नवंबर 2015 में ही इसकी फर्स्ट ट्रेंच अनाउंस कर दी गई। तो पंद्रह सात बाईस होता ना, ठीक है। अब आप अप्लाई करेंगे तो अगले साल मार्च तक जो है आपका 8 साल लगभग कंप्लीट हो जाएगा। तो 8 साल आपका क्या होता है मैच्योरिटी पीरियड, और 5 वर्ष होता है एग्जिट ऑप्शन। तो जिनको एग्जिट ऑप्शन करना है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1872। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की 1872 में स्थापना हुई थी। देखिए ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए ऑपरेशन आहट लॉन्च किया गया है। ऑपरेशन आहत, ठीक है, आहट कह सकते हैं, आहत कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं आप। ऑपरेशन आहट किसने लॉन्च किया है? रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने कई सारी महिलाओं बच्चों को 2017 से 2021 के बीच में रेस्क्यू किया है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो कहता है कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग के पर ईयर 2200 से अधिक केस आते हैं। तो ऑपरेशन आहट किसने लॉन्च किया है? रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने। इतना याद रखिएगा, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स बहुत चर्चा में रहता है। क्यों? क्योंकि जीवन रक्षक पदक सात रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के एम्प्लॉई हैं जिनको चुना गया है। ये रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स का लोगो देख लीजिए आप। मोटो क्या है? यशो लभस्व। क्या है? यशो लभस्व। रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की स्थापना हुई थी जुलाई अठारह सौ बहत्तर को, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। डायरेक्टर जनरल कौन है? संजय चंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माझी वसुंधरा कैंपेन यूएनईपी में किस स्टेट में लॉन्च किया है? तो माझी, मांझी, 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 मांझी शब्द होता है मेरी, और ये लैंग्वेज है महाराष्ट्र की। तो यूएनईपी ने महाराष्ट्र के साथ मिलकर मांझी वसुंधरा कैंपेन लॉन्च किया है। देख लीजिए, मांझी वसुंधरा कैंपेन, हरी भरी वसुंधरा पे नीला नीला ये गगन। ठीक है, ये आपने सॉन्ग सुना होगा, ये कौन चित्रकार है, सुनिएगा, बहुत प्यारा सॉन्ग है। मांझी वसुंधरा कैंपेन यूएनएप ने लॉन्च किया महाराष्ट्र गवर्नमेंट के साथ लिंक कर। पर्पस क्या है? एनर्जी और इन्वायरमेंट डेवलप्स जो है सस्टेनेबली यूज़ किया सकें। यूएनएप ने गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के साथ मिलकर एडाप्टेशन इनिशिएटिव पर साथ साथ मिलकर मिलकर काम करने का एग्रीमेंट साइन किया है एक तरह से, और मांझी वसुंधरा कैंपेन भी लॉन्च किया है। बाकी यूनेप आप देख लीजिए, क्योंकि यूनेप इंपॉर्टेंट हो जाता है। यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम, यहाँ फुल फॉर्म पढ़ सकते हैं। स्थापना कब हुई थी? पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को यूनेप की स्थापना हुई थी। नैरोबी केन्या में हेडक्वार्टर है। इंजर एंडरसन इसकी हेड हैं। और याद रखिएगा, यूनेप और महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने मांझी वसुंधरा कैंपेन लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम केयर्स फंड के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन कौन होते हैं? Prime minister. चर्चा में क्यों है? देखिए, पीएम केयर्स फंड में 2020-21 के दौरान टोटल कॉर्पस 10,990 करोड़ रहा। कितना? 10,990 करोड़। इतना नेशनल डिजास्टर रिलीफ फंड में कभी रुपया नहीं आया। ठीक है, 2020-21 के दौरान पीएम केयर फंड से उनतालीस सौ छिहत्तर करोड़ के आसपास खर्च किए गए, उनतालीस सौ छिहत्तर करोड़। इसमें सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन के लिए दिया गया। मार्च इकतीस मार्च 2021 तक पीएम केयर्स फंड में सात हज़ार करोड़ से भी ऊपर जो है अनस्पेंड अमाउंट था, याद रखिएगा। पीएम केयर्स फंड का फुल फॉर्म देख लीजिए, प्रधानमंत्री citizen assistant and relief in emergency situation. PM cares fund सत्ताईस मार्च 2020 को लॉन्च किया गया। एक्स ऑफिशियल चेयरपर्सन कौन होते हैं? प्राइम मिनिस्टर जी होते हैं, जो कि इसमें मोदी सरकार है और बहुत दिक्कत है इस पीएम केयर्स फंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, global summit on reimagining museum in India, ये कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है? तो global summit on reimagining museum in India ये ऑर्गेनाइज की जा रही है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर द्वारा। पीआईबी की न्यूज़ है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर द्वारा global summit reimagining museum in India organise की जा रही है। तो पहली बार दो दिनों की कोई ग्लोबल समिट है री इमेजिनिंग म्यूजियम इन इंडिया, पंद्रह से सोलह फरवरी तक चलेगी। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। पर्पस क्या है? देखिए, म्यूजियम डेवलपमेंट की फील्ड में लोगों को जागरूक किया सके। पच्चीस म्यूजियोलॉजिस्ट यानी म्यूजियम प्रोफेशनल जो है इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। इंडिया में एक हज़ार से अधिक म्यूजियम हैं जो इंडिया की रिच हेरिटेज को प्रमोट करते हैं। तो ये ये आपकी री इमेजिनिंग म्यूजियम इन इंडिया है, इसके चार थीम होंगे: architecture and functional needs, management, collection, education and ऑडियंस इंगेजमेंट। तो ये आपके reimagining museum in India global summit है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर द्वारा ऑर्गेनाइज की जा रही है। यहाँ पे आप पढ़ लीजिए, आज़ादी की पचहत्तरवीं सालगिरह, reimagining museum in India, ministry of culture Bloomberg के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज कर रही, समिट पार्टनर ब्लूमबर्ग है, इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया के रिचेस्ट पर्सन कौन बने हैं? गौतम अडानी। एशिया के रिचेस्ट पर्सन बने हैं गौतम अडानी, इनको देख लीजिए आप, मोटा भाई मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ दिया है। बस इतना ही याद रखिए, बहुत बेकार सी न्यूज़ है, कभी किसी एग्जाम में नहीं आने वाली। गौतम अडानी 88.5 बिलियन डॉलर के साथ एशिया के रिचेस्ट पर्सन बन गए हैं ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के हिसाब से। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स, इन्होंने कहा है गौतम अडानी एशिया के रिचेस्ट पर्सन बन गए हैं मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ के। बाकी रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में अडानी जो है 70 बिलियन डॉलर क्या करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे, देखते हैं क्या होता है। इंडिया टेलीकॉम 2022 जो कि एक इंटरनेशनल बिजनेस एक्सपो है, किसने इनॉग्रेट किया है? इंडिया टेलीकॉम 2022 जो कि हमारी एक इंटरनेशनल बिजनेस एक्सपो है, इसको अश्विनी वैष्णव जी ने इनॉग्रेट किया है। क्यों? क्योंकि मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन है अश्विनी वैष्णव जी। तो अश्विनी वैष्णव जी जो कि मिनिस्टर ऑफ रेलवे भी हैं, मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन भी हैं, इन्होंने इंडिया टेलीकॉम 2022 को इनॉग्रेट किया है। इंडिया टेलीकॉम 2022 क्या है? इंटरनेशनल बिजनेस एक्सपो है, याद रखिएगा। ये जो इंटरनेशनल बिजनेस एक्सपो है ये मार्केट एक्सेस इनिशिएटिव स्कीम के तहत इंप्लीमेंट किया जा रहा है। Department of commerce, department of commerce की स्कीम है मार्केट एक्सेस इनिशिएटिव स्कीम, इसी के तहत इंडिया टेलीकॉम 2022 को ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है? TEPC, telecom equipment and service export promotion council, ये इसको जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के तहत आता है, इतना याद रखिएगा। बाकी यहाँ देख लीजिए, जो इंडिया में इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग है ये 75 बिलियन डॉलर के आसपास है और इसकी कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट कितनी है? 20% है। तो यहाँ पर थोड़ा बहुत और पढ़ सकते हैं, पैंतालीस भाग जो पैंतालीस देश जो है पार्टिसिपेट कर रहे हैं इंडिया टेलीकॉम 2022 में, 40 इंडियन टेलीकॉम कंपनी भी हैं इसमें। अमेजॉन इंडिया ने किसके साथ एमओयू साइन किया है? वुमेन एंटरप्रेन्योर्स की ग्रोथ को इंश्योर करने के लिए या फिर सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए। तो हाल ही में अमेजॉन इंडिया ने कर्नाटका गवर्नमेंट के साथ एमओयू साइन किया है ताकि क्या स्टेट में वुमेन एंटरप्रेन्योर्स ग्रोथ को सपोर्ट किया सके। अमेजॉन इंडिया और Karnataka state rural livelihood promotion society ने आपस में एमओयू साइन किया है क्या? वुमेन एंटरप्रेन्योर्स ग्रोथ को सपोर्ट करने के लिए। अमेजॉन इंडिया क्या करेगा? Sanjeevani K S R L P S launch करेगा। Sanjeevani K S R L P S, ये अमेजॉन इंडिया का प्रोग्राम है। देखिए सहेली प्रोग्राम जो कि कर्नाटक गवर्नमेंट का प्रोग्राम है उसको ये प्रमोट करेगा एक तरह से। संजीवनी याद रखिएगा अमेजॉन इंडिया का प्रोग्राम है, सहेली कर्नाटक गवर्नमेंट का। पर्पस क्या है? वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को सपोर्ट करना। कर्नाटका की बात कर लेते हैं क्योंकि और कुछ खास नहीं है। कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर, यहाँ का मैप में देख लीजिए आपका कर्नाटका ये थोड़ा सा रह गया है, इस बार मैप गलत लग गया। चीफ मिनिस्टर है कर्नाटक के बसवराज बोम्मई, गवर्नर कौन है? थावर चंद गहलोत। एक बांदीपुर टाइगर रिजर्व या नेशनल पार्क आपने सुना? बांदीपुर है कहाँ पर?
कर्नाटक में। और चांदीपुर कहाँ है? उड़ीसा में। वो टेस्ट ट्रेन साइज है, तो इतना तो अंतर याद रखिएगा। एम गंगाधरन रिसेंटली निधन होगा, कहाँ से बिलोंग करते थे? एम गंगाधरन केरल से बिलोंग करते थे, बहुत जाने माने इंसान ये एम गंगाधरन, हिस्टोरियन, साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिल चुका है एम गंगाधरन को, इनका हाल ही में निधन हो गया। ये हैं आपके एम गंगाधरन, कहाँ से? केरल से थे एम गंगाधरन, हाल ही में इनका निधन हो गया। साहित्य अकेडमी अवार्ड मिल चुका है लिटरेचर, ठीक है, इससे रिलेटेड थे, historian, writer, cultural, M Gangadharan का निधन हो गया। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है, आई होप कि आप इजीली का जवाब दे पाएंगे। जल्द ही मिलते हैं आप सब नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, गुड बाय एंड जय हिंद।